क्या आपने कभी सोचा है कि Rattlesnake कैसे वह रैटलिंग ध्वनि बनाती है? वेल, कुछ लोग सोचते हैं कि यह एक घुंघरू की तरह काम करता है जिसमें छोटे मोतियों का संयोजन होता है, लेकिन यह वास्तव में ऐसा नहीं है। आप देखें, Rattlesnake की पूंछ में एक श्रृंगाटक जैसी सीरीज होती है जो आपके नाखूनों के समान सामग्री से बनी होती है, लेकिन पूंछ के अंदर पूरी तरह खोखली होती है। जब उन्हें धमकी महसूस होती है तो वे उत्तेजित होते हैं। पूंछ और खोखले सेगमेंट्स एक सुपर तेज गति में एक दूसरे के साथ टकराते हैं, जिससे रैटलिंग की ध्वनि बनती है।